Hey students, I hope you all are doing well. हमने चैप्टर स्टार्ट किया था हाइड्रोजन एंड अभी तक हमने किया था unique position of hydrogen in the periodic table. हमने तीन चीज़ें डिस्कस कर ली थी। फर्स्ट थी कि हाइड्रोजन जो है वो एल्कली मेटल से किस तरीके से रिजेंबल करता है। नेक्स्ट वन वोज हेलोजन से किस तरीके से रिजेंबल करता है and the third one was कि इन दोनों से ही अलग कैसे है। आज हम हमारा नेक्स्ट जो टॉपिक है वो डिस्कस करते हैं। सबसे पहले एक छोटी सी बात, that is occurrence of hydrogen, क्योंकि हमें हाइड्रोजन के बारे में एक एक चीज़ पता करनी है, मतलब जाननी है इस चैप्टर में। अकरेंस मतलब आ, कैसे पाया जाता है हाइड्रोजन। तो जो देखो हाइड्रोजन है ना, वो मोस्ट अबंडेंट एलिमेंट है हमारे अर्थ क्रस्ट में। मतलब अगर आप बात करें पूरे यूनिवर्स में तो सेवेंटी परसेंट जो मास है यूनिफॉर्म यूनिवर्स का, उसमें सेवेंटी परसेंट जो है वो हाइड्रोजन का ही कंट्रीब्यूशन है। इसके अलावा अगर आप बात करें कि जितने भी हमारे पास ऑर्गेनिक मैटर होते हैं, ठीक है, और क्या-क्या चीज़ें होती हैं, लाइक कोल है, पेट्रोलियम है, क्ले है, या फिर अगर आप बात करते हैं जो हमारी ये सन है, स्टार्स हैं, इन सब के अंदर सबसे ज़्यादा जो नॉर्मली सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ देखो वाटर है। इन सब के अंदर जो मेन कॉन्स्टिट्यूट होता है वो क्या होता है, हाइड्रोजन होता है। एक्चुअली में क्या है, हाइड्रोजन ना एच टू मॉलिक्यूल है, इसका ये बहुत लाइट होता है। तो लाइट होने की वजह से जो हमारे अर्थ का ग्रेविटेशनल फोर्स है वो इतना नहीं है कि इसको अपनी तरफ खींच सके, इसीलिए हमारे एटमॉस्फेयर में ये इतना नहीं मिलता, अपर सरफेस पे मिलता है। So the main thing is this कि जितना भी हम डिस्कस करते हैं, हम खाते हैं, इवन हमारी बॉडी है, इन सब के अंदर अगर आप बात करें तो मेन जो कॉन्स्टिट्यूट है that is hydrogen. Next is isotope of hydrogen. Isotopes of hydrogen. Isotope of hydrogen से पहले हमें ये पता होना चाहिए कि ये जो आइसोटोप है ये क्या होता है। देखो आइसोटोप क्या होता है। आइसोटोप वो होते हैं एक ही एलिमेंट के, सेम एलिमेंट के क्या चीज़, डिफरेंट एटम्स, एक ही एलिमेंट है उसके डिफरेंट एटम्स, और वो डिफरेंट कैसे होंगे, वो डिफरेंट होंगे same atomic number but different mass number. Atomic number will be same but the mass number will be different. आप एक चीज़ याद रखना, जब भी आइसो वर्ड हमारे सामने आता है तो उसमें यही मतलब होगा, एक चीज़ सेम होती है, एक अलग होती है। तो अब यहाँ पर आप बात करें, क्योंकि आप देखो आइसो बार पढ़ोगे, आइसोटोप पढ़ोगे, आइसोटोन पढ़ोगे, तो ये सारी चीज़ें जो है उनमें एक ही मेन जो प्रॉपर्टी रहेगी कि एक चीज़ सेम है एक अलग है। तो अब यहाँ पर देखो हम बात करें आइसोटोप की, तो हमेशा याद रखना आइसोटोप का मतलब है एक ही एलिमेंट के अलग-अलग एटम, मतलब उनका एटॉमिक नंबर, क्योंकि एलिमेंट सेम है तो एटॉमिक नंबर सेम ही होगा, एंड मास नंबर डिफरेंट है। अब मास नंबर होता है न्यूट्रॉन की वजह से, क्योंकि देखो एटॉमिक नंबर का मतलब होता है नंबर ऑफ प्रोटॉन या फिर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। और जो ये मास नंबर होता है इसका मतलब हमारे पास क्या होता है, number of proton plus number of neutron, दोनों चीज़ें होते हैं ये, number of proton plus number of neutron. तो अब अगर आप बात करते हैं हाइड्रोजन की, तो देखो हाइड्रोजन के तीन आइसोटोप होते हैं। कौन कौन से? The first one is protium, second is deuterium, deuterium and the third one is tritium. ये हमारे पास जो है हाइड्रोजन के तीन आइसोटोप होते हैं। देखो तीनों के अंदर ही क्या होगा, H H H same element है। इनका जो एटॉमिक नंबर होगा वो तीनों के केस में ही वन होगा। आपको पता है ना पीरियोडिक टेबल में हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर वन होता है, और हमने ये बात करी थी पीरियोडिक क्लासिफिकेशन वाले चैप्टर में कि जो मेंडलीव था वो आइसोटोप की पोजीशन नहीं बता पाया था, जबकि पीरियोडिक टेबल में बता दी गई थी। सो, अब प्रोटियम का मतलब है एक एक प्रोटॉन है, एक ही इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। इसके अंदर एक प्रोटॉन है, एक इलेक्ट्रॉन है, बट साथ में एक न्यूट्रॉन भी होता है, एंड इसमें दो न्यूट्रॉन होते हैं। मतलब ये जो चीज़ है इसका मतलब क्या है कि एक तो प्रोटॉन है प्लस एक न्यूट्रॉन है, इसमें एक प्रोटॉन है दो न्यूट्रॉन है, इसमें सिर्फ एक प्रोटॉन है, कोई न्यूट्रॉन नहीं है। So this is protium, deuterium, tritium and these are the isotopes of hydrogen. अगर आप बात करें सबसे ज़्यादा हमें कौन सा मिलता है तो वो हमें प्रोटियम ही मिलता है। जो ये ड्यूटीरियम है, ये अगर आप बात करें, अगर आप टोटल जितना भी नेचुरल हाइड्रोजन है ना हमारे पास, मतलब ये जो अगर हंड्रेड परसेंट अगर आप बात करें हाइड्रोजन की, तो उसमें से 99.9% हमारे पास क्या होता है, प्रोटियम ही होता है। सिर्फ और सिर्फ 0.015% ड्यूटीरियम होता है। और अगर ड्यूटीरियम इतना कम है तो आप ये खुद देख सकते हो कि ट्रिटियम तो फिर हमारे पास क्या ही रह जाएगा। ट्रिटियम सिर्फ ट्रेसेस में होता है। ट्रेसेस मतलब कि ten raise to power eighteen parts अगर आप हाइड्रोजन के लिए, मतलब एक के पीछे अठारह जीरो, फिर उसमें एक पार्ट होगा ट्रिटियम का। मतलब इनकी एग्जिस्टेंस देखो कितनी कम है। हमने बात की आइसोटोप्स क्या होते हैं। आइसोटोप्स में be defined as the different atoms of the same element which have the same atomic number but different mass number. We are having three isotope of hydrogen. These are protium, deuterium and tritium. And, uh, protium contains no neutron, Deuterium contain 1 neutron, tritium contain 2 neutrons, and their existence is, protium is, uh, almost present 99.9% of the original and, uh, deuterium is 0.015। And अगर आप बात करें ट्रिटियम, ट्रिटियम की, तो ये तो बिल्कुल हमें हम कह सकते हैं कि सिर्फ ट्रेसेस के अंदर मिलता है और इसके अंदर बिल्कुल भी हमारे पास अगर आप बात करें तो कुछ भी ऐसा नहीं होता है। तो मतलब अगर आप जो ऑर्डिनरी हाइड्रोजन होता है ना, वही प्रोटियम होता है। ड्यूटेरियम को थोड़ा सा हैवी हाइड्रोजन कहा जाता है क्योंकि इसके अंदर एक न्यूट्रॉन और आ गया ना, इसकी वजह से ड्यूटीरियम को क्या कहा जाता है, हैवी हाइड्रोजन। और जो ट्रिटियम है ये हमारे पास क्या होता है, रेडियो एक्टिव मटेरियल होता है। तो देखो अब एक चीज़ बताओ, प्रोटियम ड्यूटेरियम ट्रिटियम में कोई आपसे नॉर्मली एक चीज़ पूछे कि बताओ डिफरेंस किस चीज़ का है, है ना, तो आपा कहेंगे कि भाई तीनों के अंदर एक एक ही प्रोटॉन है, एक एक ही इलेक्ट्रॉन है, डिफरेंस आ रहा है सिर्फ और सिर्फ न्यूट्रॉन की वजह से, मतलब मास बढ़ रहा है। और अगर मास बढ़ रहा है तो वो क्या हो जाएगा, हैवी हो जाएगा। अब आप एक चीज़ बताओ, अगर दो जने हैं, एक हल्का है मतलब लाइट वेट है, एक क्या है थोड़ा हैवी है, दोनों में से कौन फास्टर भाग सकता है? ऑब्वियस सी बात है ना। या फिर नॉर्मली आप सामान की बात करो, एक हल्का एक भारी है, किसको इजीली उठा सकते हो, जो हल्का है। तो अब क्या होता है, इनके अंदर मास का डिफरेंस होने की वजह से इनकी थोड़ी थोड़ी प्रॉपर्टीज, थोड़ी थोड़ी मतलब बिल्कुल माइन्यूट लेवल पे होती है वो, उन प्रॉपर्टीज़ के अंदर थोड़ा सा चेंज आ जाता है। तो ये जो एटॉमिक मास की वजह से इनकी प्रॉपर्टीज़ में चेंज आता है, इसको कहा जाता है आइसोटोप इफेक्ट। आइसोटोप का मतलब ये वही था कि मास नंबर अलग होता है और एटॉमिक नंबर सेम होता है। तो अब अगर मास नंबर अलग होगा उसकी वजह से क्या हो जाएगा, उनकी प्रॉपर्टीज़ में थोड़ा सा डिफरेंस आ जाएगा, और अगर उसकी प्रॉपर्टीज़ में डिफरेंस आ रहा है तो इस डेफिनेशन को कहा जाता है आइसोटोप इफेक्ट। आप ये देखोगे जनरली जो प्रॉपर्टीज़ होती हैं लाइक, uh, मेल्टिंग पॉइंट है, बॉइलिंग पॉइंट है, डेंसिटी है, आयोनाइजेशन एंथैल्पी है, इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी है, ये सारी चीज़ें जो हैं वो इसकी सबसे कम होंगी, जो प्रोटियम है इसकी सबसे कम होंगी, इसकी थोड़ी सी ज़्यादा होगी, इससे इसकी और थोड़ी सी ज़्यादा होगी, और कोई ख़ास डिफरेंस नहीं है। जस्ट अगर आप बात करें जैसे ये हाइड्रोजन है तो इसका अगर मैं मॉलिक्यूल के मास की बात करूं, एच टू के मॉलिक्यूल के मास की बात करूं तो वो ऑलमोस्ट टू पॉइंट, अ, टू, अगर मैं बात करूँ टू होता है उसका जो मॉलिक्यूलर मास होता है। और अगर मैं ये ड्यूटेरियम की बात करूँ तो ये लगभग मेरे पास फोर हो जाता है। एंड अगर मैं ट्रिटियम की बात करूँ तो इसका जो मॉलिक्यूलर मास है वो लगभग सिक्स हो जाता है, और ये मैं यूनिट बोल रही हूँ ग्राम पर मोल के अंदर, ठीक है ना। तो मतलब ऐसे ऐसे ही क्या होगा, जितना भी प्रॉपर्टीज़ है हमारे पास, मेल्टिंग पॉइंट है, बॉइलिंग पॉइंट है, ये सारों के अंदर थोड़ा थोड़ा सा चेंज आ जाएगा। इसका सबसे कम होगा, इसका थोड़ा सा बढ़ जाएगा, इसका और बढ़ जाएगा। और ये जो प्रॉपर्टीज़ के डिफरेंस आता है प्रॉपर्टीज़ के अंदर, आइसोटोप इफेक्ट इसको कहा जाता है। अभी तक आप यहाँ तक कीजिए and then we will proceed further. Thank you.